हाँ जी, बिल्कुल ठीक पढ़ा आपने थंबनेल में। इस वीडियो में आपको मिलेगी पांच ऐसी बहुत ही सिंपल, इजी और तुरंत अप्लाई होने वाली प्रैक्टिकल टिप्स, जिन्हें यूज़ करने के बाद ट्रेडिंग में आपके प्रॉफिट्स कई गुना तक बढ़ने वाले हैं। एक सर्टिफाइड फाइनेंशियल टेक्नीशियन और 25 साल लंबे ट्रेडिंग करियर में करोड़ों कमाने वाले प्रकाश गाबा सर कहते हैं कि ये सारी टिप्स इतनी सिंपल हैं कि आपको मुझे सुनने तक की ज़रूरत नहीं। कोई एवरेज सी नॉलेज वाला बंदा भी अगर कुछ टाइम बैठकर ठंडे दिमाग से एनालाइज करे तो वो खुद ये सारे पॉइंट्स फाइंड आउट कर लेगा। लेकिन आजकल की इस भागदौड़ भरी ज़िंदगी में सब एक दूसरे की देखा देखी दिमाग को ताला लगाकर भागने पर जोर दे रहे हैं और जो काम एक्चुअली सबसे इम्पोर्टेंट है उसके लिए किसी के पास दो सेकंड्स का भी टाइम नहीं है। ये वीडियो investographer channel के प्रकाश गाबा जी के साथ हुए एक डेढ़ घंटा लंबे podcast की समरी है। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं, लेकिन शुरू करने से पहले लंबे लंबे लेकिन इंटरेस्टिंग podcast की उससे भी इंटरेस्टिंग समरी देखने के लिए टेक्निकल sardarni channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। Number one, love your loss. Trading यानी कि व्यापार किसी भी तरह का हो, एक सिंपल सी बात जो एक छोटा बच्चा भी समझ जाएगा कि इसमें PROFIT और लॉस दोनों ही हो सकते हैं। इसलिए stock market में ट्रेडिंग करते टाइम एम्बिशियस रहें, मोटिवेट रहें, लेकिन रियलिस्टिक भी बने रहें। आपकी स्ट्रेटजी कितनी ही अच्छी क्यों ना हो, आप कितने ही पक्के खिलाड़ी क्यों ना बन जाएं, कोई भी ट्रेड लेते टाइम ये बात जरूर माइंड में रखें कि ये ट्रेड गलत जा सकता है, मेरा पूरा पैसा डूब सकता है। लेकिन मोस्टली लोग ये बात मानने तक को तैयार नहीं होते। मार्केट खुलते ही उन्हें कुछ ना कुछ खरीदना होता है और फिर वो एक्सेप्ट करते हैं कि मैंने खरीदा है तो भाव बढ़ेगा ही बढ़ेगा और अगर मैंने बेच दिया तो इसे क्रैश होना ही चाहिए। कितनी सेंसलेस बात है ये। इसलिए आपने देखा होगा PROFIT तो दो रुपए का भी हो उठा लेते हैं, लेकिन लॉस में स्टॉप लॉस भी हिट हो गया, सेवेंटी परसेंट गिर गया, एट्टी परसेंट गिर गया, लेकिन फिर भी नहीं काटते। वो अपना लॉस एक्सेप्ट ही नहीं करते और पूरी कैपिटल डुबा बैठते हैं।
प्रकाश गाबा सर कहते हैं कि अगर आपको लॉस हो रहा है तो उसे एक्सेप्ट करिए और बाहर आ जाइए, फिर लॉस हुआ फिर बाहर आ जाइए और एनालाइज करिए कि गलती हो कहाँ रही है। Don't trade your emotions, trade the market. Stock market में जीतने की 90% गेम बस इतनी ही है, क्योंकि मार्केट में क्या हो रहा है हम उसे कंट्रोल नहीं कर सकते, हम तो बस अपने डिसीजंस कंट्रोल कर सकते हैं। और जब आपके डिसीजंस को आप नहीं आपके इमोशंस कंट्रोल करने लगते हैं, गड़बड़ वहीं होती है। लेकिन आखिर इन इमोशंस को कंट्रोल कर कैसे सकते हैं, इसका जवाब आपको आगे के podcast में मिल जाएगा। Number two, keep it super simple. Stock market trading इतनी कॉम्प्लिकेटेड नहीं है जितना इसे बना दिया गया है, क्योंकि हमें लगता है कि प्रोसेस जितना कॉम्प्लिकेटेड होगा पैसा उतनी ही तेज़ी से आएगा, जबकि होता इसके बिल्कुल अपोजिट है। दस तरह के सेटअप, बीस टाइप के इंडिकेटर, अरे भाई जितने ज़्यादा टूल्स को यूज़ करोगे उतने ज़्यादा कंफ्यूज हो जाओगे।
पैसा कमाने के लिए आपको बस एक सेटअप चाहिए, कोई भी एक सेटअप पकड़ लो और प्रैक्टिस कर करके उसे इतना मास्टर कर लो कि आप कह सको मेरे जैसा इस सेटअप पर कोई नहीं खेल सकता। जैसे कोई छोटा बेबी बोल के नहीं बताता, लेकिन फिर भी उसकी माँ उसकी बात समझ जाती है, उसी तरह चार्ट आपसे बातें करना चाहिए। आपको इंडिकेटर की चाल पढ़नी आनी चाहिए कि इंडिकेटर बाय तो दिखा रहा है पर इसकी चाल ठीक नहीं है। और सेटअप फाइनल हो भी गया तो मोस्टली लोगों को तो इंडिकेटर ही कंफ्यूज कर देता है। दो इंडिकेटर लगाए थे, दोनों अलग-अलग कॉल दे रहे हैं, चलो तीन लगाता हूँ, नहीं नहीं अभी भी कंफ्यूजन है, चार लगाकर देखता हूँ, अब दोनों साइड दो दो बोल रहे हैं, पांच लगाकर ट्राई करूँ, नहीं अभी भी क्लियर नहीं हुआ, छह लगाए और दोनों साइड तीन तीन हो गए तो चलो सात के साथ ट्राई करता हूँ। क्यों अपने आप को चक्कर में डाल रहा है, सिर्फ एक इंडिकेटर लगाओ प्राइस का, बस। एक टाइम आएगा प्राइस खुद बोलेगा मैं ऊपर जा रहा हूँ, चलना है तो आ जा। अब ये सुनकर आपको लग रहा होगा क्या ये सब इतना सिंपल है, तो जिस एक्सपर्ट की एडवाइस अभी हम सुन रहे हैं, जो Stock market में पिछले 25 सालों में करोड़ों कमा चुके हैं, वो भी यही कह रहे हैं कि मैं फंडामेंटल के बारे में कुछ नहीं जानता, मुझे फ्यूचर का डाटा देखना नहीं आता, मुझे तो बस चार्ट देखना आता है, लेकिन मुझे जो आता है बहुत अच्छी तरह से आता है और इसमें कोई नई बात थोड़ी ही है। डिस्ट्रैक्शंस को छोड़कर बस चिड़िया की आंख दिखाई देनी चाहिए। ये फॉर्मूला तो हर फील्ड में ही अप्लाई होता है, लेकिन इसके लिए जो डिसिप्लिन, जो डेडिकेशन, जो पेशेंस चाहिए वो किसी किसी में ही होता है। और एक बार आपने जो पैरामीटर सेट कर दिए तो कर दिए, फिर उनसे इधर उधर मत होइए, चाहे ट्रेड कितना ही अच्छा क्यों ना हो, जब तक वो आपके पैरामीटर में ना आए उसे मत लो। जैसे कि गाबा सर कहते हैं, मेरा एक रूल है, I want my trade my way और I don't want a trade. जब आप इस तरह के फिल्टर्स लगाकर डिसीजन को एक प्रोसेस में सेट कर देते हैं तो इमोशंस में आकर गलती करने के चांसेस बहुत ही कम हो जाते हैं और इमोशंस के कारण ही 99% लोग Stock market में अपना पैसा गंवाते हैं।
नंबर तीन, think about big picture. Trading में काफ़ी लोग हर ट्रेड को अलग अलग देखते हैं। चार पांच ट्रेड लगाकर गलत गए तो उनका पेशेंस जवाब देने लगता है। इस टाइम आप बिग पिक्चर पर ध्यान नहीं देते। जैसे फॉर एग्जांपल एक क्रिकेट मैच चल रहा है, अब हर ओवर में तो बाउंड्री नहीं लगती, पूरी इनिंग में मेडन ओवर भी जाएंगे, विकेट भी गिरे, लेकिन रिजल्ट तो एंड में ही डिसाइड होता है ना कि टोटल रन कितने बने। सेम ही ट्रेडिंग में अगर आपने 20 ट्रेड का या 50 ट्रेड का शॉट लिया तो उसमें कुछ ट्रेड गलत भी जाएंगे, लेकिन हमें तो ओवरऑल देखना है ना कि दिन के एंड में हमें PROFIT हुआ या लॉस। अगर दो रुपए का भी PROFIT हुआ तो ये ग्रीन डे हुआ ना। हमारा फोकस ग्रीन डे पर होना चाहिए। ग्रीन डेज मिलकर बनाते हैं ग्रीन मंथ, और ग्रीन मंथ मिलकर बनाते हैं ग्रीन ईयर, और ग्रीन ईयर मिलकर बनाते हैं ग्रीन डेकेड। नंबर फोर, ओवर एक्सपेक्टेशंस। stock market में पैसा गंवाने का एक और बड़ा कारण है मार्केट से ओवर एक्सपेक्टेशन। जहां बैंक में एफडी पर सिक्स सेवन परसेंट रिटर्न दे रहे हैं, stock market में लोगों को हंड्रेड परसेंट भी कम लगता है। आज आप जो जॉब कर रहे हैं उसके लिए आपने चौदह पंद्रह साल स्टडी की, अब कई साल से वहाँ काम भी कर रहे हैं, तो क्या आप अपने काम में परफेक्ट हो गए? लेकिन stock market में लोग पहले दिन से ही खुद को परफेक्ट मानते हैं, पहले दिन से ही पैसा कमाना चाहते हैं। अरे भाई, stock market इतनी भी आसान नहीं है। जब एक बंदा PROFIT में है तो हंड्रेड परसेंट श्योर है कि दूसरा कोई लॉस में जा रहा है। तो जो लोग सालों से खेल रहे हैं, इवन आजकल तो कंप्यूटर्स भी इसमें इन्वॉल्व हैं, तो आपने ये कैसे सोच लिया कि आप पहले दिन से ही उन्हें बीट करके पैसा छापना शुरू कर देंगे? एट बिगनिंग जहाँ पर हर किसी को लॉस होता ही है, इट्स योर लर्निंग फीस। इसलिए सपनों की दुनिया से बाहर आइए और पहले अपनी लर्निंग फीस पे कीजिए। Number five, focus on basic. आपने कभी कोई क्रिकेटर देखा है जिसने दो चार शॉट लगाना सीखते ही नेट प्रैक्टिस छोड़ दी हो? तो क्या ये प्रैक्टिस वाला रूल ट्रेडिंग पर अप्लाई नहीं होता? सौ में से ऐसे कितने ट्रेडर्स हैं जो आज भी पेपर ट्रेडिंग को प्रॉपर टाइम देते हैं? शो के होस्ट बता रहे थे कि हम अपने स्टूडेंट्स को कहते हैं कि आप डेली हंड्रेड चार्ट स्टडी किया कीजिए, तो उन्हें ये काम इम्पॉसिबल सा लगता है। लेकिन गाबा सर आज पच्चीस साल के एक्सपीरियंस के बाद भी डेली पाँच सौ चार्ट स्टडी करते हैं। हाँ, ऑब्वियसली ये उनके लिए अब मिनटों का खेल है, लेकिन पॉइंट ये है कि वो आज भी सीखने की भूख रखते हैं। लेकिन बिगनर्स को लगता है कि उन्होंने सब कुछ सीख लिया, बस जीतने के लिए उन्हें लक चाहिए। सो ये थी stock market से रिलेटेड पांच टिप्स जिन्हें अप्लाई करके आप अपने PROFIT को कई गुना तक बढ़ा सकते हैं। आई होप आपको stock market से रिलेटेड ये podcast समरी बहुत अच्छी लगी होगी और बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। और आगे और इंटरेस्टिंग ऐसी ही podcast समरी सुनने के लिए हमारे channel को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।